कार्यक्रम सुनने वाले सभी श्रोताओं को हमारा नमस्कार। wishwa mausam diwas, इस अवसर पर मौसम वैज्ञानिक नारायण सिंह सोलंकी आज हमारे साथ हैं। इनसे हम कुछ खास बातचीत करेंगे। तो सोलंकी साहब, आपका नमस्कार, स्वागत।
नमस्कार।
सबसे पहले हम यही जानना चाहेंगे कि ये wishwa mausam diwas आखिर मनाया क्यों जाता है?
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस ग्रह प्लेनेट अर्थ पे जो भी जीव जंतु हैं वो मौसम और जलवायु से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म,
तो विश्व संगठन यूएन जो है उसकी एक एजेंसी है, specialise agency world meteorological organisation.
हम्म। हम्म,
तो इसको एटमॉस्फेरिक जो चेंजेस होते हैं और महासागरों में जो चेंजेस होते हैं तो उसको मद्देनज़र रखते हुए मानवता की जीवन और जीव जंतुओं पे प्रभाव को किस तरह से कम किया जा सकता है, तो उन्होंने ये महसूस किया है कि मौसम का प्रभाव किस तरह से हो, तो विभिन्न देशों के बीच एक सामंजस्य बिठा के इस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की, जो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल कांग्रेस संचालित करता है और इसको 23 march 1950 के अंदर स्थापना हुई थी इसकी, और जिसका कन्वेंशन फर्स्ट 1947 में हुआ था और तदुपरांत 23 march 1961 से ये लगातार प्रति वर्ष 23 march को उसकी यादगार में मनाया जाता है ताकि सभी विश्व के मानव जाति का कल्याण हो।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, जी। अच्छा, कई बार यूँ होता है कि यकायक मौसम बदलते हैं, आंधी, तूफान, बारिश, जबकि अंदेशा भी नहीं होता है कि ऐसा हो सकता है, लेकिन फिर भी अचानक सा होता है। ये आखिर क्यों होता है?
हम जानते हैं कि इस ग्रह पे तीन चौथाई पानी है और एक चौथाई ज़मीन है।
हम्म,
तो महासागर जो मौसम और जलवायु के निर्माण में महासागरों का बहुत ही बड़ा योगदान होता है। तो विश्व मौसम संगठन जो किस तरह से बहुत गहनता से इसकी अध्ययन करता है कि ये किस तरह से वायु मौसम और जलवायु को प्रभावित करता है, तो महासागरों का तापमान, महासागरों की जो गर्म और जलवायु ठंडी धाराएँ जो प्रभावित होती है, उससे जो तटीय क्षेत्र हैं वो बहुत प्रभावित होते हैं।
हम्म। हम्म,
जैस, जैसा कि हम जानते हैं कि 90% जो ट्रेड है, व्यापार है, वो महासागरों पर आधारित है और महासागरों के तटीय पे 100 किलोमीटर के अंदर जो 40% मानव जाति का जीवन निर्भर है, तो इनका अत्यंत बहुत ही नितांत आवश्यक है। और इसकी, इसके इसी संदर्भ में ये विश्व मौसम संगठन इसमें कार्यरत है। और जैसा कि आपने बताया कि जो मौसम में अचानक बदलाव आता है, यही एक मौसम का है, तो इसमें ये एक जलवायु परिवर्तन का भी एक हिस्सा हो सकता है।
हम्म।
तो हम जैसे भारत में देखें, आज की स्थिति देखें तो आज पूरे दिन बादलों की स्थिति बनी हुई है।
हम्म, जी।
तो ये कारण है कि एक असमय की ये वर्षा की एक चेतावनी भी दी है आईएमडी ने भी, और ये एक पश्चिमी विक्षोभ के कारण होता है। जो कोई भी मौसम जब बिगड़ता है तो लो प्रेशर, निम्न दाब की वजह से होता है। तो हमारा जो संचालक है वो एक सूर्य है, तो सूर्य की अलग अलग पृथ्वी पे जो किरणें पड़ती है तो उससे तापक्रम में भिन्न भिन्नता पाई जाती है। उस भिन्नता की वजह से अलग अलग वायु दाब होता है। तो जहाँ पे निम्न दाब डेवलप हो जाता है तो वहाँ से हवाएं उसकी ओर अग्रसित होती है और इससे से मौसम बिगड़ता है और बादलों वाली स्थिति होती है और अचानक कोई परिवर्तन आ जाता है मौसम में, बादल बनना, बारिश होना, ओले गिरना। जैसा कि हम लोग पिछले तीन दो तीन वर्षों से देख रहे हैं कि महाराष्ट्र और हम राजस्थान में कुछ भागों में ओलावृष्टि हुई, जिससे बहुत ही कृषि के अंदर नुकसान भी हुआ है। तो ये एक परिवर्तन जो हो रहे हैं, इसका अध्ययन निरंतर भारत मौसम विज्ञान और भी कई संगठन है, विश्व मौसम संगठन, ये दूसरी देश के ये भी कर रहे हैं और इसमें अध्ययन जरूर जारी है इसका।
wishwa mausam diwas पर मौसम वैज्ञानिक नारायण सिंह सोलंकी से हम बातचीत कर रहे हैं। अच्छा, ये तो हुआ कि अचानक मौसम बदलता है। कई बार मौसम का पूर्वानुमान आता है कि आज बारिश हो सकती है, आज बादल छाए रहेंगे, लेकिन इसके बावजूद भी बारिश नहीं होती है और ना ही बादल आते हैं, ना ही मौसम बदलता है। ऐसा कई बार क्यों होता है?
इस मौसम पूर्वानुमान में भारत मौसम विज्ञान इसमें बहुत ही बड़ा योगदान अपना दे रहा है, जिसका पूना और उसमें दिल्ली में इसके संस्थान का मुख्यालय है, दिल्ली में डीजी बैठते हैं। तो पूर्वानुमान जो होता है मुख्य रूप से अल्प अवधि का, मध्यम अवधि का और दीर्घ अवधि का। तो जैसा कि आपने बताया कि पूर्वानुमान पूर्व अनुमान बहुत गलत भी जाता है कभी कभी, तो पहले ये था, लेकिन अब आजकल सटीक बैठ रहा है।
जी।
अब इसकी एक्यूरेसी डे बाय डे बढ़ रही है, क्योंकि ये सब चारा सारा जो है वो आंकड़ों पे निर्भर करता है। तो इसमें हमारे जो सैटेलाइट हैं वो भी सारे इसमें सम्मिलित हैं और लगातार ये प्रयास हो रहे हैं कि इसको सही सही सटीक जानकारी दें। और पूर्व में भी दो तीन चार चार साल पहले जैसे कि उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के अंदर जो तूफान आए थे, उस समय हमारे आईएमडी के डीजी डॉक्टर लक्ष्मण सिंह राठौड़ थे। उन दो वर्षों में जो सटीक भविष्यवाणी हुई थी तूफान चक्रवात की, तो वो उसमें भारत सरकार ने भी आईएमडी की बहुत सराहना की और दिनों दिन जो भविष्यवाणी बैठ रही है बहुत ही सटीक है। जैसा कि आपने बताया कि बारिश का पूर्वानुमान होता है और बारिश नहीं आती, तो भारत मौसम विज्ञान जो भविष्यवाणी करता है, पूर्व में डेढ़ सौ किलोमीटर की परिधि में वो पूर्वानुमान करता था, तो फिर वो उसका ग्रिड कम हुआ, अब पंद्रह या बीस किलोमीटर या तीस किलोमीटर की परिधि में पूर्वानुमान करता है। तो ये नहीं है कि उदयपुर में बारिश संभावना बताई और नहीं हुई, लेकिन आप दस किलोमीटर पे दो देखेंगे तो वहाँ बूंदाबांदी भी अवश्य हुई होगी। तो ये हम कह सकते हैं कि इसकी जो सहीपन है इसका लगभग सत्तर और अस्सी प्रतिशत आजकल बैठ रहा है।
जी।
जी।
मौसम पर प्रदूषण का बड़ा प्रभाव पड़ता है, क्या प्रभाव पड़ता है ये बताइए।
मौसम, जैसा कि हम वायुमंडल की बात करते हैं, वायुमंडल में हमारे पृथ्वी के ऊपर सतह पर जो गैसीय आवरण है उसको वायुमंडल कहते हैं और उसके अंदर तीन चीज़ें मुख्य होती है, एक मिक्सचर ऑफ the gases, एक धूल के कण होते हैं और एक जल वाष्प होते हैं।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो ये इनका जल वाष्प और धूल के कण का काम होता है कि रेडिएशन को एब्जॉर्ब करना, जो सूरज की किरणें आती हैं उनको एब्जॉर्ब करना और वायुमंडल को एक तापमान देना जो मानव जाति और जीव जंतु के लिए पर्याप्त रहता है, संतुलित रहता है उसमें। ऐसा कोई ग्रह नहीं है जहाँ पे इस तरह का टेम्परेचर पाया जाता है और हमारा अर्थ का जो टेम्परेचर है लगभग औसत पंद्रह डिग्री सेल्सियस है। तो वायु प्रदूषण में भी बहुत ही बड़ा योगदान योगदान रहता है कि वायु प्रदूषण जैसे नाइट्रस ऑक्साइड गैस है, सल्फर डाइऑक्साइड गैस है, जो रेफ्रिजरेशन में हम जो गैसेज लेते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये गैसेज जो हैं ये वायुमंडल में प्रवेश करती है और इनके भी जो इनका अवशोषण होता है रेडिएशन का इनका, तो उसमें ये ताप वैश्विक तापमान में ग्लोबल वार्मिंग में अपना योगदान दे रहे हैं, जिनको हम ग्रीन हाउस गैस कह सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो नेचुरल प्राकृतिक जो ग्रीन हाउस गैस है वो तो जलवाष्प होती है। इसके अलावा भी हमारे प्रदूषण से जो भी कारखाने हैं या व्हीकल्स हैं उससे जो गैसेज निकल रही है वो ग्रीन हाउस गैस का काम करती है और वायुमंडल के तापमान को बढ़ाती है। तो इसलिए क्लाइमेट चेंज का एक तरह से ये भी पार्ट है और ये भी हमारे एक प्रदूषण भी जलवायु परिवर्तन में एक मुख्य भूमिका निभाता है।
जी, आज wishwa mausam diwas है, इसी अवसर पर आपको हमने बुलाया, तो आज के दिन हमारे श्रोताओं से क्या कहना चाहेंगे आप, ये बताइए।
आज जैसे आज 23 march को wishwa mausam diwas है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये दिवस आज का दिन याद दिलाने के लिए है कि हम अपने पर्यावरण को बचाएं, जलवायु और मौसम को बचाएं, हम इसी पे आधारित रहते हैं। तो आप ये 23 march को न देके आप इसको रोज़ अपने जीवन का एक अंग मानकर इसको मनाएं ताकि कम से कम प्रदूषण हो और अगली अपनी मानव अपनी मानव जाति की पीढ़ियों का इसमें कोई उनको भी जीने का अधिकार है। तो हम अपने पर्यावरण को बचाते हुए हम जो भी क्रिया करें तो वो ये यही कहना चाहता हूँ। और इस वर्ष की जो थीम है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की, वो इसमें एक तो जैसे the ocean, our climate and weather, तो इन तीनों का जो है इस तरह से कम से कम प्रदूषित हो, ये हमें हमारी जीवन में एक अंगीकार करना चाहिए।
wishwa mausam diwas पर मौसम वैज्ञानिक नारायण सिंह सोलंकी से ये थी बातचीत। आपका बहुत बहुत आभार।